नमस्कार केंदिरिय कानून मंत्री बाइ किरन डीजु जी राज मंत्री स्री S.P.C. बगेल जी बैटक में शामील तमाम राज्यों के कानून मंत्री सचीव इस अहम कॉन्फरेंस में उपस्तित अन्य महानुभाव देवी और सजनों देश के और सभी राज्यों के कानून मंत्रीयों और सचीवों की इस अहम बैटक Statue of Unity की भवेता के बीच हो रही है आज जब देश आज हदी का अमृत महोत्सों वना रहा है तब लोग हित को लेकर सरदार पटेल की प्रेणा हमें सही दिशा में भी ले जाएगी और हमें लक्स तक पहुँचाएगी भी साथियों हर समाज में उस काल के अनुकूल न्याय विवस्ता और विभिन्य प्रक्रियाएं परंपराएं विक्सित होती रही है स्वस्त समाज के लिए आत्मविश्वास से भरे समाज के लिए देश के विकास के लिए भरोसे मन और त्वरीत न्याय विवस्ता बहुत ही आवश्चक है जब न्याय मिलते हुए दिखता है तो सम्वेधानिक संस्थाओं के प्रति देश वास्यों का भरोसा मजबूत होता है और जब न्याय मिलता है तो देश के सामान्य मानवी का आत्मविश्वाद भी उतना ही बढ़ता है इसलिए देश की कानून विवस्ता को निरंतर बहतर बनाने के लिए इस तरह के आयोजन बहत अहम है साथियो भारत के समाज की विकास यात्रा हजारों वर्षों की है तमाम चुनवतियों के बावजूद भारतिय समाज ने निरंतर प्रगति की है निरंतरता बनाए रखी है हमारे समाज में नैतिक ताके प्रति आहगरः और सांस्कृतिक परंपराए बहुत सम्रुद्ध है हमारे समाज की सबसे बड़ी विशेस्ता ये है कि वो प्रगति के पर बढ़ते हुए खुद में आंतरिक सुधार भी करता चलता है हमारा समाज अप्रासंगीक हो चुके काईदे, कानूनों, कुरुतियों, रिवाजों उसको हटा देता है, भैक देता है वरना हमने ये भी देखा है कि कोई भी परंपरा हो जब वो रूडी बन जाती है तो समाज पर वो एक बोज बन जाती है और समाज इस बोजते तले दब जाता है इसलिए हर व्यवस्ता में निरंतर सुधार एक अपरिहार्य आवशक्ता होती है आपने सुना होगा मैं अक्सर कहता हूँ कि देश के लोगों को सरकार का अभाव भी नहीं लगना चाहिए और देश के लोगों को सरकार का दबाव भी महसुस नहीं होना चाहिए सरकार का दबाव जिन्द भी बाकु से बनता है उसमें अनावश्यक कानूनों की भी बहुत बड़ी भूमिका रही है बिते आठ वर्षों में भारत के नागरिकों से सरकार का दबाव हटाने पर हमारा विश्यश जोड रहा है आप भी जानते हैं कि देश ने डेड़ हजार से ज़्यादा पुराने और अपरासंगे कानूनों को रत कर दिया है इने मेंसे अनेक कानून तो गुलामी के समय से चले आ रहे है इनोवेशन और इज अब लिविंग के रास्ते से कानूनी अर्चनों को हटाने के लिए 32,000 से ज़्यादा कम्प्लाइंसीज भी कम किये गए है ये बड़लाव जनता की सुविधा के लिए है और समय के हिसाब से भी बहुत जरूरी है हम जानते हैं कि गुलामी के समय के कई पुराने कानून अब भी राज्यों में भी चल रहे हैं आजहादी के इस अमरितकाल में गुलामी के समय से चली आ रहे कानूनों को समाप्त करके नए कानून आज की तारीक के हिसाब से बनाए जाना जरूरी है मेरा आपसे आग रहे हैं कि इस कानून में इस तरह के कानूनों की समाप्ति का रास्ता बनाने पर जुरूर विचार होना चाहिए इसके अलावा राज्यों के जो मौजूदा कानून है उनकी समिक्षा भी बहुत मदरगार साबित होगी इस समिक्षा के फोकस में इस अब जस्टिज भी हो साथियो न्याय में देरी एक ऐसा विशह है जो भारत के नागरिकों की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है हमारी न्याय पालिकाए इस दिशा में काफी गंबिरता से काम कर रही है अब अमरुत काल में हमें मिलकर इस समस्या का समाधान करना होगा बहुत सारे प्रयासों में एक विकल्प Alternate Dispute Resolution का भी है जिसे राज्य सरकार के स्थर पर बढ़ावा दिया जा सकता है भारत के गामों में इस तरह का मेकेनिजम बहुत पहले से काम करता रहा है वो अपना तरीका होगा अपनी वेवस्ता है हो लेकिन सोचे ही है हमें राज्यों में लोकल लिवल पर इस वेवस्ता को समझना होगा इसे कैसे लीगल सिस्टिम का हिस्सा बनाए जा सकता है इस पर काम करना होगा मुझे आद है जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तो हमने इविनिंग कोट की शुरूवात की थी। और देश में पहली इविनिंग कोट की वहाँ शुरूवात हुई। इविनिंग कोट में ज्यादा अतर ऐसे मामले आते थे जो धाराओं के लिहाद बहुत कम गंवीर होते थे। लोग भी दिन भर अपना काम काज निपट करके इन कॉर्ट में आकर न्याईक प्रक्रियाव को पुरा करते थे। इससे उनका समय भी बत्ता था और मामले की सुनवाय भी तेजी से होती थी। एविलिंग कॉर्ट की वेज़े से गुजरात में बीते वर्सों में नव लाट से ज़्यादा केसों को सुल जाया गया है। हमने देखा हैं कि देश में त्वरीत नयाय का एक और माध्यम लोक अदालते भी बनी हैं। कई राज्य में इसे लेकर बहुत अच्छा काम भी हुआ है। लोक अदालतों के माध्यम से देश में बीते वर्सों में लाखों केसों को सुल्जाया गया है। इनसे अदालतों का बोज़ भी बहुत कम हुआ है और खास तोर पर गाउं में रहने वाले लोगों को गरीबों को न्याय मिलना भी बहुत आसान हुआ है साथियों आप में ज्यादा लोगों के पास संसद ये कारिय मंत्राले का विदाई तो होता है यानि आप सभी कानून बनने की प्रक्रिया से भी काफी करिब से गुजरते हैं मकसद कितना ही अच्छा हो लेकिन अगर कानून में ही ब्रह्म होगा स्पर्ष्ट का अभाव होगा तो इसका बहुत बड़ा खामियाजा बविश में सामान्यन नागरिकों को उठाना पड़ता है कानून की क्लिष्टता उसकी भाषा ऐसी होती है और उसकी वज़े से कंप्लेक्सिटी की वज़े से सामान्यन नागरिकों को बहुत सारा धन खर्च करके न्याय प्राप्त करने के लिए इधर उधर दोणदा पड़ता है इसलिए कानून जब सामान्य मान्यकी समझ में आता है उसका प्रभाभी कुछ और होता है इसलिए कुछ देशों में जब संसद या विधान सभय में कानून का निर्मान होता है तो दो तरह से उसकी तयरी की जाती है एक है कानून की परी भाषा में टेक्निकल शब्दों का उप्यों करते हुए उसकी विस्तुत व्याच्छा करना और दूसरा उस भाषा में कानून को लिखना और जो लोग भाषा में लिखना उस देश के सामान ने मानवी को समझ आए उस रुप में लिखना मुल्क कानून के स्पिरिट को ध्यान में रखते हुई लिख जा इसलिए कानून बनाते समय हमारा फोकस होना चाहिए कि गरीब से गरीब भी नए बनने वाले कानून को अच्छी तरह समझ पाए कुछ देशों में ऐसा भी प्रावधान होता है कि कानून के निर्मान के समय ही ये ताय कर दिया जाता है कि वो कानून कब तक प्रभावी रहेगा यानि एक तरह से कानून के निर्मान के समय ही उसकी उमर उसके एक्सपैरिडिक ताय कर दी जाती है ये कानून पांच साल के लिए हैं, ये कानून दस साल के लिए तैकल लिया जाता है। जब वो तारीख आती हैं तो उस कानून की नई परिस्तितियों में फिर से समिक्षा होती है। भारत में भी हमें इसी भावना को लेकर आगे बढ़ता है। इज अब जश्टिस के लिए कानूनी ववस्ता में स्थानिय भाषा के भी बहुत बड़ी भूमिका है। मैं हमारी न्याय पालिका के सामने भी इस विशे को लगाता रूठाता रहा हूँ। इस दिशा में देश कई बड़े प्रयाद भी कर रहा है। किसी भी नागरी के लिए कानून की भाषा बाधान न बने। हर राज्य इसके लिए भी काम करे। इसके लिए हमें लोजिस्टिक्स और इंफ्रास्ट्रक्टर का सपोर्ड भी चाहिए होगा। और युवाओं के लिए मात्रू भाषा में अकडेमिक एको सिस्टिम भी बनाना होगा। लौ से जुड़े कोर्सिस मात्रू भाषा में हो। हमारे कानून सहच सरल भाषा में लिखे जाने। हाई कौर्ड और सुप्रिम कौर्ड के महत्वपून केसेज की डिजिटल ड्राइबरेरी स्थानिय भाषा में हो। इसके लिए हमें काम करना होगा। इसे सामान ये मानवी में कानून को लेकर जानकारी भी बढ़ेगी और भारी भरकम कानूनी शब्दों का डर भी कब होगा। साथियों, जब न्याय व्यवस्ता समाज के साथ साथ विस्तार लेती है। आधुनिक्ता को अंगीकार करने की स्वाभविक प्रवती उसमें होती ही है। तो समाज में जो बढ़लाव आते हैं वो न्याय व्यवस्ता में भी दिखते हैं। टेक्नोलोजी किस तरह से आज न्याय व्यवस्ता का भी अभिन अंग बन गई हैं। इससे हमने कोरोना काल में भी देखा है। आध्देश में इकॉर्स मिशन तेजी से आगे बढ़ रहा है। वर्चुल हीरिंग और वर्चुल पेशी जैसी व्यवस्ताएं अब हमारे लीगल सिस्टिम का हिस्टा बन रही है। इसके अलावा केश की इफाइलिन को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। अब देश में फाइव जी के आने से इन व्यवस्ताओं में और भी तेजी आएगी। और बहुत बड़े बढ़ाव इसके करण अंतर नहीं है होने ही वाले हैं। इसलिए हर एक राज्य को इसे ध्यान में रखते हुए अपनी व्यवस्ताओं को अपडेट और अपग्रेड करना ही पड़ेगा। हमारी लीगल एजुकेशन को टेकनोलोजी के हिसाब के तैयार करना भी हमारी एक महत्वपूर्ण लक्ष होना चाहिए। साथियों, समर्त राश्ट और समर्त समाज के लिए समवेदन सिल न्याय व्यवस्ता एक अनिवाद ये शर्त होती है। इसलिए मैं हाई कोड के मुख्य न्याय दिसों की सहीं तो बैठक में अंडर ट्राइल्स का विशे उठाया था। मेरा आप सबसे आगरा है कि केसों के स्पीडी ट्राइल के लिए राज्य सरकार द्वारा जो कुछ किया जा सकता है वो जुरूर करे। विचारा धिन केदियों को लेकर भी राज्य सरकारे पूरे मानविय दरश्टिकोंड के साथ काम करें ताकि हमारी न्याय ववस्ता एक मानविय आदर के साथ आगे बढ़े। साथियों हमारे देश की न्याय ववस्ता के लिए संबिधान ही सुप्रिम है इसी संबिधान की कोग से न्याय पाली का विधाई का और कारे पाली का तीनों का ही जन्म हुआ है सरकार हो संबिधान रूपी माता की संतान है इसलिए कार्य भिन्न होने के बावजूद अगर हम संबिधान की भावना को देखें तो बाद विवाद के लिए एक दूसरे से होड के लिए कोई गुंजाइस्त नहीं रहती एक मा की संतान की तरह ही तीनों को मा भारती की सेवा कर रही है तीनों को मिलकर 21 सदी में भारत को नई उचाई पर ले जाना है मुझे उमीद है कि इस कांफरंस में जो मन्तन होगा उससे देश के लिए लीगल रिफॉर्म्स का अमरूत जरूर निकलेगा आप सबसे मेरा आग्रह हैं कि समय निकाल करके स्टेच अफुनिटी और उसका पूरे परिशर में जो विस्तार और विकास हुआ है उसको आप जुरूर देखें देश बहुत तेजी से आगे बढ़ने के लिए तयार है आपके पास जो भी जिम्मेवारी हैं उसको आप बख्ष भी निभाएं यही मेरी आपको शुब कामना है बहुत बढ़ धन्यवाद